Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपको 2018 बजट की प्रमुख योजनाओं के बारे में बताऊंगा। ये योजनाएं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। जैसे SSC CGL के लिए, CPO के लिए, BANKING, RAILWAY, UPSC, DSSSB, KVS, CTET, हर एक एग्जाम के लिए ये योजनाएं बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ऐसी योजनाओं के बारे में हर एक एग्जाम में एक दो क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। हमारी नई वीडियोस के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपकी पहली योजना है किफ़ायती आवास निधि योजना। केंद्र सरकार राष्ट्रीय आवास बैंक के साथ मिलकर एक समर्पित किफ़ायती आवास निधि बनाएगी और सरकार की योजना है कि 2022 तक सबके पास अपना एक घर हो। इसके लिए प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत मौजूदा और अगले वित्त वर्ष में ग्रामीण क्षेत्रों में एक करोड़ से अधिक घरों का निर्माण किया जा रहा है। तो अगर आपका क्वेश्चन आए कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत किस वर्ष तक सभी के पास अपना एक घर करने का लक्ष्य रखा गया है, तो आपका आंसर होगा 2022 तक। और ग्रामीण क्षेत्रों में कितने घरों का निर्माण किया जा रहा है, तो आपका आंसर होगा लगभग एक करोड़ से अधिक घरों का। नेक्स्ट योजना है मछुआरों को किसान क्रेडिट कार्ड, यानी वित्त मंत्री ने किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर मछुआरों और पशुपालकों को भी कार्ड दिए जाने का ऐलान किया है। इससे उन्हें कर्ज मिलने में भी आसानी होगी। सरकार का कहना है कि इससे ग्रामीण क्षेत्रों में दुग्ध उत्पादन का कारोबार करने वालों को मदद मिलेगी और इसके अलावा मत्स्य पालन से जुड़े लोगों को भी आर्थिक सहायता हो सकेगी। तो अगर आपका क्वेश्चन आए कि किसान क्रेडिट कार्ड से अब कौन और जुड़ सकेंगे, तो आपका आंसर होगा मत्स्य पालन करने वाले लोग भी जुड़ सकेंगे। नेक्स्ट योजना है आयुष्मान भारत योजना। आयुष्मान भारत योजना के तहत इलाज के लिए पांच लाख रुपए तक का बीमा कवर साल में मिलेगा। अब तक राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत साल में तीस हजार रुपये तक का ही बीमा कवर मिलता था। तो अगर आपका क्वेश्चन है कि आयुष्मान भारत योजना के तहत इलाज के लिए कितने रुपए का बीमा कवर मिलेगा साल में, तो आपका आंसर होगा पांच लाख रुपए तक का।
आपकी नेक्स्ट योजना है गोबर धन योजना। तो अगर आपसे गोबर धन योजना की फुल फॉर्म पूछी जाए तो आपका आंसर होगा जी से गैल्वेनाइजिंग, ओ से ऑर्गेनिक, बी से बायो, ए से एग्रो और आर से रिसोर्स धन योजना, यानी galvanising organic bio agro resource Dhan Yojana. और इस योजना के तहत गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्ट पदार्थों को कंपोस्ट, बायोगैस और बायो सीएनजी में बदला जाएगा। और इसके तहत सरकार ने 115 जिलों की पहचान की है। तो अगर आपका क्वेश्चन आए कि गोबर धन योजना के तहत सरकार ने कितने जिलों की पहचान की है, तो आपका आंसर होगा 115 जिलों की। नेक्स्ट है उज्ज्वल योजना का विस्तार। उज्ज्वल योजना के तहत सरकार गरीब परिवारों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन देती थी और 2018 के बजट में सरकार गरीब परिवारों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शनों की संख्या को 8 करोड़ तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। तो आपका क्वेश्चन है कि 2018 के बजट में सरकार ने उज्ज्वल योजना के तहत कितने गरीब परिवारों को एलपीजी कनेक्शन देने का लक्ष्य रखा है? तो आपका आंसर होगा 8 करोड़ परिवारों को। नेक्स्ट योजना है राष्ट्रीय बांस मिशन। इस स्कीम के तहत 1290 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की जाएगी। इससे बांस की पैदावार को एक उद्योग के तौर पर विकसित करने में मदद मिलेगी। इससे ग्रामीण और आदिवासी इलाकों के लोगों को मदद मिल सकेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सौभाग्य योजना। सरकार ने ग्रामीण इलाकों में बिजली कनेक्शनों की संख्या को चार करोड़ परिवारों तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा है। तो अगर आपका क्वेश्चन है कि सौभाग्य योजना किस चीज से संबंधित है, तो आपका आंसर होगा ग्रामीण इलाकों में बिजली कनेक्शन देने से संबंधित है। नेक्स्ट है उड़ान योजना का विस्तार। क्षेत्रीय हवाई संपर्क योजना के तहत क्षमता से कम उपयोग हो रहे 56 छप्पन हवाई अड्डों और 31 हेलीपैड को जोड़ा जाएगा। इसके अलावा सरकार सालाना एक अरब यात्राओं के लिए हवाई अड्डों की क्षमता पांच गुना बढ़ाएगी। नेक्स्ट है एकलव्य स्कूल। एकलव्य स्कूल नवोदय स्कूलों की तर्ज पर 2022 तक अनुसूचित जाति के छात्रों के लिए स्थापित किए जाएंगे और 50 फीसदी से अधिक जनजाति वाले क्षेत्रों और 20,000 आदिवासी लोगों वाले प्रत्येक ब्लॉक में एकलव्य मॉडल आदिवासी विद्यालयों की स्थापना की जाएगी। ये विद्यालय नवोदय विद्यालयों का हिस्सा होंगे और यहाँ खेल और कौशल विकास में प्रशिक्षण देने के अलावा स्थानीय कला और संस्कृति के संरक्षण को भी विशेष सुविधाएं होंगी।
ये एग्जाम पॉइंट से आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आपका क्वेश्चन आए कि एकलव्य स्कूल किस जाति के लिए, किस जाति के छात्रों के लिए स्थापित किए जाएंगे, तो आपका आंसर होगा अनुसूचित जाति के छात्रों के लिए। और एकलव्य स्कूल किसके अंतर्गत आएंगे, तो आपका आंसर होगा नवोदय स्कूलों के अंतर्गत आएंगे। नेक्स्ट योजना है प्रधानमंत्री फेलोशिप योजना। प्रधानमंत्री फेलोशिप योजना के तहत 1000 बीटेक छात्रों को आईआईटी और आईआईएससी में पीएचडी करने का अवसर प्रदान किया जाएगा। तो अगर आपका क्वेश्चन आए प्रधानमंत्री फेलोशिप योजना के तहत कितने छात्रों को आईआईटी और आईआईएससी में पीएचडी करने का अवसर प्रदान किया जाएगा, तो आपका आंसर होगा 1000 छात्रों को, और ये 1000 बीटेक छात्र होंगे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि 2018 के बजट में सरकार ने सेस में कितनी बढ़ोतरी की है, तो आपका आंसर होगा एक फीसदी की बढ़ोतरी की है। पहले सेस तीन फीसदी था, अब इसे बढ़ाकर चार फीसदी कर दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है बजट 2018 में नए कर्मचारियों को ईपीएफ में सरकार बारह फीसदी देगी। तो अगर आपका क्वेश्चन है कि बजट 2018 के बाद नए कर्मचारियों को सरकार ईपीएफ में कितने फीसदी देगी, तो आपका आंसर होगा बारह फीसदी। और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल की भी सैलरी बढ़ाई जाएगी। तो अगर आपका क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति की सैलरी अब कितने लाख रुपए हो जाएगी, तो आपका आंसर होगा पांच लाख रुपए। उपराष्ट्रपति की सैलरी चार लाख रुपए महीना हो जाएगी और राज्यपाल की सैलरी तीन पॉइंट पांच लाख रुपए महीने हो जाएगी। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, तो इन, इन पर आपको ध्यान देना है। इस बार स्मार्ट सिटी के लिए निन्यानवे शहर, 99 शहर चुने गए हैं और 100 स्मारकों को आदर्श बनाया जाएगा। धार्मिक पर्यटन शहरों के लिए भी हेरिटेज योजना बनाई जाएगी। तो अगर आपका क्वेश्चन आए स्मार्ट सिटी के लिए कितने शहरों का चुनाव किया गया है, तो आपका आंसर होगा निन्यानवे शहरों का। 2018 के बजट में टैक्स स्लैब में कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं, यानी जो पहले टैक्स स्लैब था अब भी वही रखा गया है। पहले इनकम टैक्स स्लैब था 60 साल तक के उम्र के वाले के लिए, जिनकी इनकम जीरो से ढाई लाख रुपए थी उनके लिए कोई टैक्स नहीं लगेगा, और जो इनकम ढाई लाख रुपए से पाँच लाख रुपए है उसके लिए पाँच प्रतिशत, पाँच परसेंट टैक्स रहेगा, और जो इनकम पाँच लाख रुपए से दस लाख रुपए है उसके लिए बीस प्रतिशत टैक्स रहेगा, और जो इनकम दस लाख रुपए से ऊपर है उसके लिए तीस प्रतिशत, थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा।
सेकंड इनकम टैक्स स्लैब है 60 साल से ज़्यादा और 80 साल से कम आयु वाले लोगों के लिए, यानी जो इनकम जीरो से तीन लाख रुपए तक है उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा, और जो इनकम तीन लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक है उन, उस इनकम के ऊपर पाँच प्रतिशत टैक्स लगेगा, और जो इनकम पाँच लाख से दस लाख रुपए तक है उसके ऊपर बीस प्रतिशत टैक्स लगेगा, और जो इनकम दस लाख से ऊपर है उसके लिए तीस प्रतिशत टैक्स लगेगा। ये टैक्स स्लैब है साठ साल से ज़्यादा और अस्सी साल से कम आयु वाले लोगों के लिए। नेक्स्ट इनकम टैक्स स्लैब उन लोगों के लिए जिनकी एज 80 साल से ज़्यादा है। 80 साल से ज़्यादा में जिनकी इनकम जीरो से पाँच लाख रुपए तक है उनके लिए जीरो प्रतिशत टैक्स दर रहेगा, और जिनकी इनकम पाँच लाख से दस लाख रुपए है उनके लिए बीस प्रतिशत टैक्स रहेगा, और जो आय दस लाख रुपए से ऊपर है उसके ऊपर तीस प्रतिशत टैक्स रहेगा। 2018 के बजट में स्टैंडर्ड डिडक्शन की फिर से शुरुआत कर दी गई है। चालीस हजार रुपये का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा, मतलब जितनी सैलरी होगी उसमें से चालीस हजार रुपये घटाकर बचे हुए पैसे पर ही टैक्स देना होगा। डिपॉजिट पर मिलने वाली छूट दस हजार से बढ़ाकर पचास हजार कर दी गई है, और वही ढाई सौ करोड़ का टर्नओवर करने वाली कंपनियों पर पच्चीस फीसदी टैक्स लगेगा और निन्यानवे फीसदी एम एस एम ई को पच्चीस फीसदी टैक्स के दायरे में रखा गया है। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।